हेलो गाइस तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे अपनी पिछली वीडियो को लेके कुछ बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं वीडियोस में कि आपके अकॉर्डिंग वन परसेंट अगर 100 से लेके 110 के बीच में बच्चे हैं तो सारे तो वहीं पे सिलेक्ट हो जाएँगे। ये कौन सी कैलकुलेशन है, क्या कैलकुलेशन है, तो मैं वो समझाने लगा हूँ कि किस बेस पे कैलकुलेशन की जाती है और ये एक अप्रोक्सीमेशन होता है, जरूरी नहीं है कि एक परसेंट सच में बच्चे वैसे होंगे। जैसे मैं बताता हूँ, मेरे पास सौ बच्चों का रिजल्ट आया था, जिन सौ बच्चों ने मुझे बताया, उनमें से सिर्फ एक ही बच्चा था जिसने हंड्रेड प्लस स्कोर किया। तो मेरे अकॉर्डिंग सौ बच्चों में से वो एक बच्चा एक परसेंट काउंट होगा ना, क्योंकि टोटल परसेंटेज आपके पास हंड्रेड परसेंट होती है। और तीन बच्चे ऐसे थे जिन्होंने कहा कि वो नाइन्टी प्लस स्कोर किए हैं, एक का नाइन्टी टू था, एक का नाइन्टी फोर पॉइंट समथिंग बन रहा था और एक का नाइन्टी सेवन समथिंग। तो मेरे पास तीन ही बच्चे थे जो नाइन्टी से ऊपर गए। जो एटी से नाइन्टी में थे वो भी कम बच्चे थे, दस से बारह बच्चे ऐसे कुछ, या सात आठ बच्चे में कोई याद नहीं है। बट जो पैंतीस से चालीस थे वो बच्चे ऐसे थे जिन्होंने साठ से सत्तर के बीच में स्कोर किया। और स्कोर ऐसा क्यों हुआ उनका, क्योंकि उन्होंने सबसे बड़ी गलती ये की पेपर सिंपल आया था उनको, उन्होंने जब सबसे पहले जीके सेक्शन अटेम्प्ट किया तो उन्होंने देखा क्वेश्चन सिंपल है, पेपर सिंपल है, तो सबके माइंड में आया कि पेपर का कट ऑफ बहुत हाई जाएगा, तो इसलिए हर एक के माइंड में था कि मेरे को नब्बे या सौ क्वेश्चन करने हैं। तो उन्होंने इस चीज का ध्यान नहीं दिया कि नेगेटिव मार्किंग हो गई, गलत हो जाएगा तो आपका रिजल्ट डाउन जा सकता है। क्योंकि मोस्टली बच्चे पता क्या सोचते हैं कि अगर हम दस क्वेश्चन भी तुक्के मार रहे हैं, अगर दो तीन भी सही निकल गए तो वो बाकी आठ जो गलत है वो वहीं पे कैंसिल आउट हो जाएँगे। बट ये नहीं सोचते कि अगर दस के दस गलत निकले तो आपका माइनस भी तो हो रहा है स्कोर। तो इस उम्मीद में कि अगर दस पंद्रह तुक्के मार रहे हैं, तीन चार भी सही हो गए तो हमारा प्लस पॉइंट ही है। इस वे में बच्चे तुक्के मार लेते हैं, जो कि बहुत ही गलत चीज़ है, नहीं मारनी चाहिए। उस वजह से बहुत से बच्चों के hundred and hundred ten attempt करने के बावजूद नंबर सिर्फ सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में आ रहे हैं। तो इस बेस पे मैंने कैलकुलेट किया था, जो कि अप्रोक्सीमेशन है, जरूरी नहीं है कि हजार के हजार बच्चे आपके हंड्रेड से ऊपर होंगे, वो दो तीन सौ भी हो सकते हैं, सौ भी हो सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग जो आया था मैंने उसके बेस पे बताया था। बट स्टिल अगर वो सौ भी हैं तो नाइन्टी टू हंड्रेड के बीच में बहुत बच्चे हैं। तो कहीं ना कहीं आपका, मैंने अगर नाइन्टी प्लस कट ऑफ कहा है तो मैंने ये भी मेंशन किया था कि मैं बाकी कैटेगरीज का काउंट नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ जनरल कैटेगरी काउंट कर रहा हूँ। तो बच्चे अब हो सकता है इस वीडियो पे भी कमेंट करें कि सर जनरल कैटेगरी में भी कैसे नाइन्टी प्लस हो सकता है, क्योंकि भाई जनरल कैटेगरी नाइन हंड्रेड अगर कुछ पोस्ट है तो उसका हाफ है बिल्कुल। तो अगर आप बच्चे बेशक कम कर रहे हो, सपोज वो one percent, zero point two percent या जीरो पॉइंट थ्री परसेंट ही है, और जो मैंने नाइन्टी टू हंड्रेड के बीच में थ्री परसेंट लिया हुआ है, सपोज ये वन परसेंट ही है, तो वहीं आपकी जनरल की पोस्टें भी तो कम है। जो टॉप के नाइन हंड्रेड वो सारे जनरल में नहीं ना आएँगे, उनमें से जनरल वाले आधे ही होंगे, बाकी अदर कैटेगरीज के हैं। तो जनरल का कट ऑफ मैंने कहा था कि कहीं ना कहीं नाइन्टी प्लस रहेगा। हाँ ये है कि इतना मैं कह सकता हूँ कि may be ninety plus minus three हो सकता है। प्लस माइनस थ्री का मतलब ninety plus three, ninety three, ninety four भी जा सकता है कट ऑफ, या minus three, eighty seven, eighty eight तक भी जा सकता है। अब वो डिपेंड करता है कि, क्योंकि मोस्टली बच्चे क्या करते हैं कि कुछ बच्चे झूठ भी बोलते हैं कि हमारे इतने मार्क्स आए कमेंट्स में या समथिंग, तो रिजल्ट में पता चलेगा। बट यह है कि कहीं ना कहीं जहाँ तक मेरे पास जो आइडिया आया और जो मेरे पास आपकी कैलकुलेशंस आई हैं, उन हिसाब से 90 मिनिमम रहेगा कट ऑफ एट या मिनिमम बिलो जो हो सकता है वो 87 88 होगा। इससे ज़्यादा नीचे मुझे नहीं लग रहा ओपन मेरिट का कट ऑफ जाएगा। आपका 87 या 88 से ऊपर ही कट ऑफ रहने वाला है। तो जो बाकी कैटेगरीज हैं उनका मे बी डाउन हो सकता है। एंड कुछ बच्चों ने ये भी कमेंट किया कि हमारा परसेंटाइल बेस स्कोर आएगा या टोटल मार्क्स के बेस पे आएगा। तो देखो परसेंटाइल वहां पे कैलकुलेट होती है जहां पे आपके डिफरेंट शिफ्ट में पेपर हुआ हो, क्योंकि जब डिफरेंट शिफ्ट में पेपर होता है तो हर शिफ्ट का पेपर का लेवल डिफरेंट होता है और बच्चा अगर सिर्फ मार्क्स पे जाएगा वहां पे तो जिसका सिंपल शिफ्ट आया उसका तो स्कोर ज्यादा ही होगा। इसलिए वहां पे परसेंटाइल निकाली जाती है कि उस शिफ्ट के अंदर जो हाईएस्ट स्कोरर होगा उसको हंड्रेड परसेंट में काउंट किया जाता है एंड उस हिसाब से आपकी परसेंटाइल स्कोर बनता है एंड then cut off निकलता है। बट यहाँ पे आपका एक ही दिन में एग्जाम हुआ, एक ही शिफ्ट में, तो आपका परसेंटाइल बेस्ड स्कोर नहीं आएगा, आपका नॉर्मल स्कोर आएगा आउट ऑफ 120। एंड जो भी उनमें से टॉप 900 होंगे वो सारे ही सिलेक्टेड नहीं होंगे, टॉप 900 में बाकी कैटेगरीज भी होंगी। तो मतलब जो भी टॉप आप लिखो, टॉप 450 जो होंगे वो आपके वो बच्चे होंगे जो जनरल में सिलेक्टेड होंगे, ओपन मेरिट के टॉप 450 बच्चे। मैं सारे टॉप के 450 नहीं कर रहा हूँ, टॉप के ओपन मेरिट के 450 स्टूडेंट्स वो सिलेक्टेड होंगे। स्टिल क्योंकि बहुत से बच्चों ने फॉर्म इसलिए भरा होता है कि एग्जाम देने में क्या जाता है, उनके पास डॉक्यूमेंट सारे नहीं होते हैं, किसी की ग्रेजुएशन नहीं होती, लेकिन स्टिल वो फॉर्म भर लेता है कि हम प्रैक्टिस कर लें। तो बहुत सारे बच्चे होते हैं जो एग्जाम भर देते हैं, उनके पास डॉक्यूमेंट्स रेडी नहीं होते हैं अपनी प्रैक्टिस के लिए। तो इसलिए जो भी सिलेक्ट होता है उसकी एक फिर मीटिंग होती है जिसमें आपके एक पोस्ट के लेके कभी कई बार तीन बच्चों को बुलाया जाता है, कई बार एक पोस्ट के लेके पांच बच्चों को बुलाया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो उनमें बहुत से बच्चों के पास डॉक्यूमेंट्स नहीं होते हैं। अब उसमें भी कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे मेरे वीडियो पे कि डॉक्यूमेंट क्यों नहीं होगा। बहुतों जैसे अब अभी पीछे जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था तो बहुत बच्चों के पास डिप्लोमा नहीं थे, स्टिल उन्होंने क्या किया हुआ है कि अप्लाई किया हुआ था अपनी प्रैक्टिस के लिए। तो अगर उनका नाम उसमें आ भी जाता तो डिप्लोमा वाले में सेलेक्ट नहीं होगा क्योंकि उसके पास डिप्लोमा नहीं है। तो इस तरह होता है, तो इसलिए वेरिफिकेशन के लिए ज़्यादा बच्चों को बुलाया जाता है और इसलिए भी ज़्यादा बुलाया जाता है। कई बार क्या होता है, जैसे कुछ बच्चों ने जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम दिया या फिर इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे, उनका नाम दूसरे पोस्ट में भी किसी में आया होगा, तो अगर वो ड्रॉप कर देता कि उस वो कहता मुझे ये वाली जॉब नहीं करनी, मुझे दूसरी जगह जॉब मिल चुकी है, तो वापस से वापस लिस्ट नहीं निकालेंगे कि आओ बच्चों आओ। इसलिए वो पहले ही एक साथ तीन, एक पोस्ट के लिए तीन या एक पोस्ट के लिए पांच बच्चों को बुलाते हैं कि इनकेस कोई ड्रॉप कर दे, किसी के पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पूरे डॉक्यूमेंट्स ना हो, बहुत सारे रीजंस होते हैं, वो सारे रीजंस देख के बच्चों को बुलाया जाता है एंड then उसके बेस पर लिस्ट बनाई जाती है, फाइनल मेरिट लिस्ट। और इवन एक वेटिंग लिस्ट भी निकाली जाती है कि अगर कोई बच्चा छोड़ दे, कुछ कर दे, तो वेटिंग लिस्ट वालों को वो कॉल करके बुला लें कि आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि वो बार बार ये सारा प्रोसेस रिपीट नहीं कर सकते हैं। तो I hope सबके डाउट क्लियर हुए होंगे। बट हाँ, ये है कि क्योंकि पोस्टें कम है और पेपर का लेवल उतना टफ नहीं था, इजी टू मॉडरेट था, इस वजह से आपका जनरल कैटेगरी, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जनरल कैटेगरी का आपका 90 के आसपास होने वाला है कट ऑफ। बाकी कैटेगरीज का मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि मुझे उनका उतना रिपोर्ट नहीं आया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। और फर्दर मोर वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और एक और चीज़, अगर आप चाहते हो कि मैं आपको करंट अफेयर्स के टॉपिक्स दूं तो मुझे कमेंट करके बताना ताकि मैं आपके लिए और अच्छे करंट अफेयर्स के टॉपिक्स लाऊं, ताकि आपका जो नॉलेज है वो बढ़ता रहे। और इवन अगर आप चाहते हैं कुछ मैथ्स की प्रॉब्लम्स लानी है, कुछ ट्रिक्स वगैरह तो मैं वो भी बता सकता हूँ। या फिर आपको मतलब कोई भी रीजनिंग समझनी है, कुछ भी समझना है, आप बस कमेंट करें, मैं वो वीडियो अपलोड करूंगा। तो thanks for watching and subscribe and like and share.
अच्छा सुनो, चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। Thank you.